नमस्कार, मैं हूं बीके सिंह सर और आपने देखना शुरू कर दिया है मैथ्स पढ़ो चैनल। मैथ्स पढ़ो चैनल पे एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। अब SIMILAR TRIANGLES का मैं एक अगला क्वेश्चन लेकर आ रहा हूं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट और डिफिकल्ट क्वेश्चन है। इस वीडियो में केवल एक मैं वही क्वेश्चन कराऊंगा, तो ध्यान दीजिएगा। अगर मैं बोल रहा हूं कि एक क्वेश्चन करवाऊंगा तो 8 से 10 मिनट का टाइम भी लगेगा, तो मैं एक एक पार्ट बड़े अच्छे से समझा करके आपको करवाने की कोशिश करूंगा। लेकिन उससे पहले मुझे पूरा विश्वास है कि आप लोगों ने मैथ्स पढ़ो ऐप जो है गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड किया होगा और 2020 मिशन का पार्ट बन चुके होंगे। अगर नहीं किया होगा तो आप फटाफट क्या करें, गूगल प्ले स्टोर पे जाएं और जाकर के मैथ्स पढ़ो आप सर्च करें, सबसे पहले मेरा ही चैनल आएगा, ठीक है। और उससे आप क्या करें, डाउनलोड कर लें। जो अगर बैच कोड पूछा जाता है तो बीके सर वहाँ पे डालिएगा, फिर मैं अलाउ कर दूंगा, आप बैच में आ जाएंगे। बैच कोड में कहीं भी अगर दिक्कत आ रही है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप केवल डाउनलोड कर लें, मैं आपको अपने बैच में ऐड कर लूँगा। आप सबको जैसा कि पता होगा कि 6 अक्टूबर को मैं नेशनल लेवल का ऑनलाइन टेस्ट ले रहा हूँ ट्रिग्नोमेट्री का। 60 क्वेश्चन आएंगे, 90 मिनट्स का टाइम होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के फॉर्मेट में होगा, जो CBSE का भी नया सर्कुलर आप बोर्ड पेपर के लिए आ चुका है। 60 क्वेश्चन होंगे, दमदार क्वेश्चन होंगे, 90 मिनट का ही टाइम होगा, टाइम स्लॉट आपको दे दिया जाएगा। ए बी सी डी के ऑप्शन होंगे, पेपर पेन लेकर के जरूर बैठिएगा 6 तारीख को। 6 तारीख को बहुत धमाल मचने वाला है ऑनलाइन टेस्ट में। बहुत सारे बच्चे, 400 से 500 बच्चे तो अभी रजिस्ट्रेशन उसका करा चुके हैं, लेकिन फ्री ऑफ कॉस्ट है, टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। तो मैं चाहता हूं कि जितने भी इंडिया के और इंडिया के बाहर के बच्चे हों, आप इस चीज़ को बिल्कुल स्प्रेड कर दें अपने स्कूल में, अपने अपने दोस्तों के बीच में। चलिए, आप ज़्यादा टाइम बर्बाद नहीं करते हैं, आते हैं क्वेश्चन पे। और यह क्वेश्चन हमारे पास है अब पेज नंबर 141 का टेक्स्ट बुक क्वेश्चन नंबर 14। कह रहा है कि sides A B and A C and a median A D of a triangle. ठीक है, थोड़ा टफ क्वेश्चन है, ध्यान समझना पड़ेगा बहुत अच्छे से। Side A B and A C and median A D of a triangle. तो पहले हम क्या करते हैं, एक ट्रायंगल ए बी सी हम ड्रॉ कर लेते हैं ऐसे, और एक यहां भी ट्रायंगल ड्रॉ कर लेते हैं। चलिए, तो यहां पे ले लिया ए बी और सी। तो sides A B A C and a median A D. चलो भाई, मीडियन ए डी बनाना पड़ेगा हमें। Of a triangle ABC are respectively proportional to the sides PQ। ठीक है, ये PQR ले लेते हैं, PQ, उसके बाद PR and क्या है, and PM, and PM। ठीक है, तो अब कह रहे हैं कि प्रूव कीजिए कि, अ, जो ट्रायंगल ABC है और ट्रायंगल PQR का और सिमिलर होगा। अब देखिए यहां पर पहले वाले में क्या था, जो मीडियन था उस दो में से एक साइड को बाइसेक्ट कर रहा था, ठीक है। यहाँ पे कोई किसी को बाइसेक्ट नहीं कर रहा, A B upon P Q, A C upon P R and A D upon P M. तो यहाँ पे आसानी से कंडीशन हमारे पास आने वाला नहीं है, क्योंकि हमें ट्रायंगल ए बी सी को ट्रायंगल पी क्यू आर के सिमिलर प्रूव करना है। तो चलिए हम A B upon P Q ले ही भी लें, A C upon P R ले भी लें, लेकिन हमारे पास दोनों का एक इंक्लूडेड एंगल इक्वल आना चाहिए ना। That means कि एंगल ए एंगल पी के बराबर होता तो काम बन जाता, साइड एंगल साइड से लिखना है नहीं। अब उस एंगल ए को एंगल पी के बराबर प्रूव करने के लिए बहुत सारा हमें मेहनत करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे यहां पर कि produce AD, produce AD to M such that AD equals to DM and join MC, ठीक है। इसी तरीके से produce PM, PM to N such that PM equals to MN and join NR। ये काम हमें करना पड़ेगा। तो क्या किया आपने कि produce AD to M such that, such that कि भाई एडी जो है that equals to DM के बराबर हो जाए। Produce PM to N such that कि पीएम जो है वो एमएन के बराबर होंगे। लिख लीजिएगा इसी लैंग्वेज को पेपर में जो मैं बोल रहा हूं, ठीक है। अब उसके बाद करेंगे ज्वाइन। अब हम लिख लेंगे कि ज्वाइन, क्या ज्वाइन करेंगे एमसी, और यहाँ पे क्या कर देंगे ज्वाइन, हम एनआर को ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। यहाँ तक तो बात क्लियर है। चलिए अब जरा देखते हैं, काम करते हैं। हमारे पास जो गिवन कंडीशन पहले उसके बारे में देखिए। गिवन कंडीशन क्या दे रखा था भाई कि A B upon P Q equals to A C upon P R, ठीक है, equals to A D upon P M. अगर B C upon Q R होता तो काम ही बन जाता जैसा कि पहले था हमारा, ठीक है, अब ये था, ठीक है। अब ये हमारे पास गिवन कंडीशन है। अब ये काम करते हैं, in triangle, in triangle A B D को ले लेते हैं, ए बी डी को and triangle A B D को ले लेते हैं और ट्रायंगल एम सी डी को एंड ट्रायंगल एम सी डी को, ठीक है, ले लेते हैं। दोनों को देखिए आप जरा, ए डी जो है ना वो डी एम के बराबर है, ये हमने कंस्ट्रक्शन में करा हुआ है, आप सबको क्लियर है। और एक काम करते हैं, यहां पर हम वन टू के बराबर ले लेते हैं, angle one angle two, angle one angle two, ये आपके पास कौन सा एंगल हो गया बच्चों, वर्टिकली अपोजिट एंगल हो गया। और तीसरा में एंड तीसरा एक काम करते हैं हम बी डी डी सी के बराबर, बी डी डी सी के बराबर, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहां पर याद रखिएगा ए डी मीडियन है, ए डी क्या है आपका मीडियन है, तो बेस को बाइसेक्ट करेगा।
तो देखिए ए डी डी एम के बराबर हो गया, बी डी डी सी के बराबर हो गया, वन टू के बराबर हो गया। इसका मतलब हो गया कि this implies triangle A B D जो होगा that will be congruent to triangle M C D होगा। और कंडीशन यूज करेंगे हम साइड एंगल साइड से, दोनों ट्रायंगल कंग्रुएंट हो गया। जब कंग्रुएंट हो गया तो सी पी सी टी से ए बी जो होगा वो सी एम के बराबर होगा। देयरफॉर ए बी जो होगा वो सी एम के बराबर होगा। ये पार्ट आ गया, ठीक है। यह हमारे पास इक्वेशन नंबर वन आ गया, ए बी सी एम के बराबर हो गया। सिमिलरली पी क्यू जो होगा आर एन के बराबर होगा। अब यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि सिमिलरली, सिमिलरली पी क्यू जो होगा वो आर एन के बराबर होगा। इसको हम टू लिख लेते हैं। भाई यही काम जो हमने यहाँ पे करा, यहाँ पे करके इन दोनों ट्रायंगल को भी हम क्या करते थे, कंग्रुएंट प्रूव कर सकते थे। और जब दोनों कंग्रुएंट हो जाएगा तो पी क्यू जो होगा वो आर एन के बराबर हो जाएगा, ठीक है। अब दो पार्ट आ गया। अब देखिए हमारे पास जो कंडीशन गिवन था उसको यहाँ पर एक बार नोट कर लेते हैं। क्या गिवन है, A B upon P Q. यहाँ जो कंडीशन गिवन है A B upon P Q equals to A C upon P R, A C upon P R equals to A C upon P R equals to A D upon A D upon क्या है, P M, A D upon P M. अब देखो ना आप ए बी के जगह पे आप क्या लिख सकते हो, सी एम। ए बी के जगह लिख सकते हो आप सी एम, है ना। ए बी के जगह पे सी एम और पी क्यू के जगह लिख सकते हो आप आर एन. और ए सी अपॉन पी आर है, इसको रहने दो आप, ए सी अपॉन पी आर को, ए सी अपॉन पी आर को रहने दो, और इसे हम लिख सकते हैं two A D upon two P M. अब आप पूछोगे सर आप क्यों लिख रहे हो इस काम को, ठीक है। यहाँ पे तो एक तो लिख दीजिएगा आप कि आप यूजिंग वन एंड टू कंडीशन को आपने यहाँ पर यूज किया है। आपको टू ए डी क्यों लिखोगे भाई, क्योंकि ए डी के बराबर ही तो डी एम है। तो टू ए डी को हम ए एम लिख सकते हैं, टू पी एम को पी एन लिख सकते हैं, मतलब ए एम अपॉन पी एन हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे C M upon R N जो है that equals to A C upon P R होगा, और टू ए डी को हम टू ए डी को ए एम लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं इसको, A M, and two P M को, टू पी एम को हम क्या लिख सकते हैं, पी एन लिख सकते हैं, पी एन लिख सकते हैं, ठीक है। अब इसका मतलब हो गया कि ए एम अपॉन क्या आ गया, सॉरी टू, हाँ टू ए डी को हमने लिख लिया ए एम और टू पी एम को क्या लिख लिया, पी एन। अब देखो C M upon R N, देखो जरा ध्यान से, C M upon R N, उसके बाद देखो A C upon P R, A C upon P R, और तीसरा जो पार्ट है हमारे पास A M upon P N, A M upon P N, तीनों साइड जो हैं प्रोपोर्शनल हो गया ना। तो इसका मतलब हो गया कि ट्रायंगल ए सी एम जो हो गया, ट्रायंगल ए सी एम जो हो गया वो सिमिलर हो जाएगा किस ट्रायंगल के, पी आर एन के।
ट्रायंगल पी आर एन के सिमिलर हो गया। कौन सा कंडीशन यूज करेंगे भाई यहाँ पर हम? साइड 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 यूज करेंगे। तो दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गया। अब जरा ध्यान दीजिएगा, तो मतलब कि यह पार्ट जो इसका है ना वो इस पार्ट के बराबर होगा। तो वन टू तो यहाँ पे ले लिया है, यहाँ पे थ्री एंड फोर लिख लेते हैं, मतलब कि एंगल थ्री एंगल फोर के बराबर होगा। Therefore angle three equals to angle four होगा। इक्वी एंगुलर, जो दो ट्रायंगल सिमिलर होंगे तो उनके एंगल्स कॉरेस्पॉन्डिंग जो एंगल्स होंगे बराबर होंगे। सिमिलरली थ्री फोर ले लिया, तो यहाँ पे अगर हम फाइव लिखते हैं और यहाँ पे सिक्स लिख दें तो सिमिलरली एंगल फाइव एंगल सिक्स के बराबर हो गया। तो सिमिलरली एंगल फाइव क्या होगा, एंगल सिक्स के बराबर हो गया। दोनों को अगर हम ऐड कर दें तो angle three plus angle five जो होगा वो angle four plus angle six के बराबर हो गया। अब थ्री प्लस फाइव जो होगा मिल करके एंगल ए बनेगा और सिक्स प्लस फोर मिल करके एंगल पी बनेगा। This implies angle A जो है वो एंगल पी के बराबर होगा। सोचो ना कितना मेहनत करना पड़ा हमें एंगल ए को एंगल पी के बराबर लाने के लिए। अब लिख लेंगे, अब हमारा काम हो चुका। In triangle ABC, in triangle ABC and triangle, in triangle ABC and triangle PQR and triangle, uh, PQR, PQR, अब लिख लेंगे AB upon, AB upon PQ, यहाँ पे क्या आएगा, AB upon PQ equals to AB upon PQ equals to AC upon PR equals to AC upon PR, PR, ठीक है। ये गिवन है आपके पास, ये क्या था गिवन, एंड अब जो आपने प्रूव करा, एंड क्या angle A equals to angle P proved above, therefore triangle ABC जो होगा that will be similar to triangle क्या होगा PQR होगा, side angle side similar condition से। तो देखा एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने अभी आपसे डिस्कस किया, ठीक है दोस्तों। तो मैं हूं बीके सिंह सर, आप सबको पता है, और मैथ्स पढ़ो चैनल है मेरा, और मैथ्स पढ़ो को आपने अभी तक जरूर आपने डाउनलोड कर लिया होगा। अगर आपने डाउनलोड कर लिया होगा तो MISSION-2020 के पार्ट आप बन चुके हैं। अगर नहीं किया है तो फटाफट आप कर लीजिए ना उसे, देर क्यों कर रहे हैं, ठीक है। बैच कोड है बीके सर, तो बीके सर बैच कोड मिलेगा, आप वहाँ से आप आ जाएंगे, ठीक है, मेरे ग्रुप में। अगर दिक्कत आ रही है तो मैं आपको उसमें इंटर करवा दूंगा अपने ग्रुप में। तो MISSION-2020 का पार्ट बन सकते हैं और 10,000 बच्चों के बीच में कहीं आपका भी नाम हो सकता है जो नाइन्टी, नाइन्टी परसेंट के अबव, 95 के अबव, 98 के अबव और इवन के 100 नंबर लाने वाले ग्रुप में हो सकते हैं। Thank you so much again, ठीक है। इसके बाद एक वीडियो और छोटा सा मैं लेकर आऊँगा, उसे भी देखना नहीं भूलिएगा। तो इसके करने के बाद एनसीईआरटी का सिमिलरिटी वाले सारे क्वेश्चंस हो जाएंगे। उसके बाद तो ट्रेन की तरह, एकदम शताब्दी की तरह, प्लेन की तरह, जेट प्लेन की तरह फटाफट मैं आगे फिर बढ़ना स्टार्ट कर दूंगा। Thank you so much. और मैथ्स पढ़ो जरूर, शेयर जरूर, लाइक जरूर, और खूब मेहनत करना है ना, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच।